नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज मैं बिना तामझाम के lauki Ke kofte की बहुत ही आसान और स्वादिष्ट बेसिक सामान से बनने वाली रेसिपी शेयर करूंगी, तो अंत तक जुड़े रहिएगा। चलिए बनाते हैं।
Lauki Ke kofte बनाने के लिए हमें चाहिए ये लौकी। तो यहाँ पर ये देखिए, एक बिल्कुल पतली सी छोटी सी लौकी मैंने ली है और इसको पहले मैंने दो से तीन बार धो लिया था। इसके बाद इसको छील लेने वाली हूँ, पर छील के हम इसको नहीं धोएंगे वरना इसके सारे विटामिन बाहर निकल जाते हैं। तो सबसे पहले हम इसको छील लेंगे। तो लौकी को मैंने ये छील लिया है, पर इसके एक एंड को मैंने इसी तरीके से छोड़ दिया है। वो मैं आगे आपको बताती हूँ कि क्यों मैंने इस तरीके से छोड़ा है। और इसको अब हम किस लेंगे। तो यहाँ पर ये जो ग्रेटर है मेरे पास में, इसमें तीन टाइप के छेद हैं, सबसे बारीक, सबसे बड़े छेद और मीडियम साइज के छेद। तो मैं मीडियम साइज से इसको ग्रेट कर लेने वाली हूँ। तो बहुत बड़े साइज वाले से ग्रेटर से मत ग्रेट करिएगा ना बहुत बारीक वाले से, मीडियम साइज का ग्रेटर है तो उससे ही ग्रेट करिएगा, तो कोफ्ते बहुत परफेक्ट बनकर तैयार होते हैं। तो मैं आपको दिखा देती हूँ, देखिए इस तरह से इसके लच्छे बनकर तैयार होंगे। तो मैंने इसके इस एंड को इसलिए काटने के लिए मना किया था क्योंकि जब हम इसको एंड तक ग्रेट करते हैं तो अक्सर उसको लास्ट में पकड़ने में दिक्कत होती है और वो हिस्सा हमको फेंकना पड़ता है। तो ये जो डंठल वाला हिस्सा है हम इसको ग्रेट भी कर लेंगे और डंठल वाला हिस्सा तो वैसे भी वेस्ट में ही जाता है, तो उसको हम एंड में फेंक देंगे। तो ये सुविधा हो जाती है और कोई बड़ा कारण नहीं था। तो ये देखिए, अब इतना हिस्सा हम आसानी से फेंक सकते हैं क्योंकि ये तो फेंकने में ही जाता वैसे भी, तो इसको अब हम फेंक देंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक मिला देंगे जिससे कि लौकी अपना पानी अच्छे तरीके से रिलीज कर देगी, ताकि कोफ्ते में कम से कम हम बेसन मिलाएंगे और जितना कम बेसन मिलाएंगे उतना ही बढ़िया सॉफ्ट कोफ्ता बनकर तैयार होगा, जिसमें कि लौकी की मात्रा ज़्यादा होगी और बेसन की मात्रा कम होगी। तो इसको हम 10 मिनट के लिए नमक मिला के छोड़ देंगे जिससे कि लौकी फटाफट से अपना पानी रिलीज कर देगी। अब जब तक लौकी पानी रिलीज करती है तब तक एक बढ़िया सा मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये दो छोटे-छोटे प्याज मैंने इस तरीके से बड़े-बड़े साइज में कट करके रखे हैं, उन्हें डाल देंगे। साथ में पाँच से छह कली लहसुन की, आधा इंच अदरक डालेंगे और साथ में दो हरी मिर्च डाल देंगे। तो मिर्च की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और बस इसको अब हम दरदरा सा पीस लेंगे, बिल्कुल महीन पेस्ट नहीं बनाएंगे, दरदरा सा पीस लेंगे। तो ये मसाला मैंने पीस लिया है और ये बिल्कुल दरदरा सा पेस्ट मैंने तैयार किया है, जैसा कि मैंने आपको बताया था। तो बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है और पल्स मोड पे रुक रुक के चलाइएगा तो बिल्कुल इस तरीके का मसाला तैयार होता है। अब प्याज का मसाला मैंने एक कटोरी में निकाल लिया है और सेम ग्राइंडिंग जार लेंगे और इसमें यहाँ पर ये दो टमाटर मैंने रफली चॉप करके रखे हैं, उनको डाल देंगे और इसको बिल्कुल महीन पेस्ट बना लेंगे।
तो जब तक हमने मसाला पीसा तब तक ये देखिए लौकी ने बहुत अच्छे तरीके से पानी छोड़ दिया है, काफ़ी अच्छे से इसने पानी छोड़ा है। और अब इसको हम क्या करेंगे, अच्छे कोफ्ते बनाने के लिए जिससे कि बेसन कम से कम लगे, इसको हम इस तरीके से निचोड़ लेंगे, जिससे कि इसका सारा एक्स्ट्रा पानी जो है वो निकल जाएगा। ये देखिए, तो सारे लौकी को मैंने निचोड़ लिया है अच्छे तरीके से और ये इतना बचा हुआ है पानी इसका, इस पानी को हमको फेंकना नहीं है बिल्कुल भी। इसको हम क्या करेंगे, छान लेंगे और इस पानी को हम यूज करेंगे ग्रेवी में। पर ध्यान रखिएगा ये नमक वाला पानी है तो नमक हमको ग्रेवी में देखकर ही डालना है। इस पानी को हम अलग से रख लेंगे। आप चाहे तो इसको वैसे भी पी सकते हैं, पर चूंकि ये बहुत ज्यादा सॉल्टेड है क्योंकि इसमें नमक डाला था हमने लौकी में, तो इसको ऐसे ही नहीं पी पाएंगे। इसमें फिर या तो इसको पानी डालकर डाइल्यूट कीजिए और फिर पीजिए, और या फिर हम इसको ग्रेवी में इस्तेमाल कर लेंगे। तो ये देखिए ये पानी निकली वाली लौकी है और इसमें अब हम कुछ फ्लेवर्स ऐड करेंगे जिससे कि बहुत ही टेस्टी हो जाएंगे ये कोफ्ते। सबसे पहले कलर के लिए हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, साथ ही साथ एक चौथाई चम्मच रेड चिली पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच सौंफ का पाउडर, इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है, इसे ज़रूर डालिएगा, और आधा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर। साथ ही साथ में एक चौथाई चम्मच मैं इसमें हींग डाल रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शन है, पर बेसन के साथ इसका स्वाद बहुत अच्छा जाता है, इसलिए मैं डाल रही हूँ। और अब यहाँ पर मैंने आधा कप बेसन लिया है। इसमें से हम पूरा बेसन नहीं डालेंगे, थोड़ा ही डालेंगे पहले, क्योंकि जितना कम बेसन डालेंगे उतने ही बढ़िया कोफ्ते बनकर तैयार होंगे। तो यहाँ पर मैं इसमें अभी तीन चम्मच डाल रही हूँ। अभी ये इतना बेसन मैंने बचा लिया है। और अब इसमें बिल्कुल थोड़ा सा नमक डालेंगे, क्योंकि क्या है कि नमक हमने लौकी में पहले भी डाला था, इसलिए ज़्यादा नमक नहीं हो जाए, इसलिए थोड़ा सा सिर्फ बेसन के हिसाब से ही नमक डालेंगे। और अब हाथों से इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। सिर्फ बाइंडिंग के लिए हमको बेसन डालना है, बेसन का बहुत ज़्यादा स्वाद नहीं आना चाहिए इसमें। आप चाहें तो इसमें गरम मसाला भी डाल सकते हैं, पर मैंने नहीं डाला है क्योंकि सब्जी की ग्रेवी में तो हम गरम मसाला डालेंगे ही, इसलिए इसमें मैंने गरम मसाला ऐड नहीं किया है। थोड़ा सा बेसन मेरे को कम लग रहा है, इसलिए मैं थोड़ा सा लगभग एक चम्मच और डाल दे रही हूँ। ये देखिए, अगर इसके हम इस तरीके की बॉल्स तैयार करते हैं तो ये गोल गोल बॉल्स इसकी बननी चाहिए। ये देखिए, इस तरह से इसकी बॉल बननी चाहिए, इस तरीके के कोफ्ते तैयार होने चाहिए।
तो बस इतना ही बेसन हम डालेंगे। ये देखिए इस तरीके की आराम से इसकी बॉल्स बन रही हैं। ये देखिए इस तरह से बॉल्स बनती जा रही हैं, इसका मतलब ये बिल्कुल परफेक्ट बना है। और हमारा ये इतना बेसन करीब बच गया है, इसको हम बचा लेंगे, इसको नहीं डालेंगे। यहाँ पर एक कढ़ाई में मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है और इसमें हम इन बॉल्स को डालते चले जाएंगे।
लेकिन एक बात का ध्यान ज़रूर रखिएगा कि जब हम कोफ्तों को तेल में डालेंगे तब फ्लेम को बिल्कुल हाई रखिएगा, यानी कि तेल बहुत गर्म होना चाहिए। और जब हम कोफ्तों को डाल देंगे तब इसको लो टू मीडियम कर दीजिएगा ताकि कोफ्ते अंदर तक अच्छे तरीके से पक सके।
तो अब इसको हम थोड़ा सा अलटते पलटते हुए सेक लेंगे। तो ये हमारे कोफ्ते बहुत बढ़िया तरीके से सिक चुके हैं और इसको अब हम बाहर निकाल लेंगे। ऊपर से बहुत अच्छे से सेकिएगा तभी वो अंदर तक बहुत बढ़िया तरीके से सेक पाएंगे, क्योंकि हमने बिल्कुल गोल गोल शेप दिया है। तो वो कई बार अगर ऊपर से हल्का ब्राउन होता है और हम सेक लेते हैं ना तो अंदर से वो कच्चे कच्चे से रह जाते हैं, इसलिए अच्छे तरीके से ऊपर से सेकिएगा। और ये देखिए बिल्कुल फ्रेश ऑयल लेते हैं तो कई बार नीचे चीज़ें चिपक जाती हैं, तो ये थोड़ी सी नीचे कोफ्ते भी चिपक गए थे। अब इसमें से मैंने तेल कम कर लिया है, लगभग तीन टेबलस्पून ऑयल इसमें बचा है। तेल को हम गर्म होने देंगे। जब तक तेल गर्म होता है तब तक मैं आपको कुछ मसाले बता देती हूँ। खड़े मसाले जो कि तेल में जब सिकते हैं तो बहुत अच्छा टेस्ट देते हैं। यहाँ पर एक तेज पत्ता लिया है, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो हरी इलायची और थोड़ी सी जावित्री। अगर आपके पास में बड़ी इलायची है तो आप वो भी डाल सकते हैं, पर आज मेरे पास में नहीं है इसलिए मैंने ये हरी इलायची डाली है। बड़ी इलायची का भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, या जो खड़े मसाले आप पसंद करते हैं वो भी डाल सकते हैं। तो इस तरीके से साबुत साबुत जब हम तेल में इसको तलते हैं, भूनते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आता है सब्जी में। और आप चाहें तो जब सब्जी बन जाए तब इन खड़े मसालों को निकाल सकते हैं। तो तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच मस्टर्ड सीड्स और आधा चम्मच जीरा। इनको अच्छे तरीके से तड़कने देंगे। साथ ही साथ में हम ये खड़े मसाले भी डाल देंगे। तो आप इसको आजमा के देखिएगा कि जब खड़े मसाले तेल में भूनते हैं उसके बाद जो सब्जी तैयार होती है वो बहुत ही टेस्टी बनती है। लेकिन अगर ये खड़े मसाले आप मसाले में पीस लें और उसके बाद भूनेंगे तब सब्जी का स्वाद थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है। तो मसाले हमारे अच्छे तरीके से भुन चुके हैं और इसमें अब हम डाल देंगे ये अदरक लहसुन प्याज का जो हमने दरदरा सा पेस्ट बनाया था उसको डाल देंगे। और अब इसको मीडियम फ्लेम पर बहुत बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से जब दरदरा पीस के मसाले की सब्जी बनाते हैं बहुत ही टेस्टी बनती है। तो मैं सजेस्ट करूंगी कि बिल्कुल महीन मत पीसिएगा, या तो आप इसको ग्रेट कर लीजिए प्याज को, उसके बाद सब्जी में डालिए, या तो फिर इस तरीके से मिक्सी में ही दरदरा सा पल्स मोड पे चला के पीस लीजिए।
मसाले ने देखिए बहुत अच्छे तरीके से ऑयल रिलीज़ कर दिया है, बहुत बढ़िया तरीके से भुन चुका है। और अब इसमें हम कुछ और मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच तीखी लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर, कलर के लिए तीन चौथाई चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर और साथ ही साथ में नमक। तो नमक अभी मैं पहले थोड़ा सा ऐड करूँगी, ज़्यादा नहीं करूँगी, क्योंकि हमने क्या किया है कि लौकी का जो पानी बचाया है उसमें भी नमक है, उसको हम ग्रेवी में डालेंगे, इसलिए नमक बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे। और कुछ सेकंड्स के लिए बिल्कुल धीमी आंच पे इस मसालों को हम भूनेंगे ताकि ये मसाले बहुत अच्छे तरीके से तेल में सिक जाएं। फ्लेम को बिल्कुल लो रखिएगा। मसाले बढ़िया तरीके से सिक चुके हैं, कलर भी बहुत बढ़िया आया है। अब यहाँ पर मैंने टमाटर की जो प्यूरी बना के रखी थी उसको डाल देंगे। अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। अब टमाटर को पूरे मसाले में अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। इसके बाद इसको ढक देंगे और ढक के लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसको पकने देंगे कम से कम पाँच से सात मिनट तक, जब तक कि ये अच्छे तरीके से ऑयल रिलीज ना कर दे। पर ध्यान दे दीजिएगा कि अगर बीच में आपको लगे कि नीचे से चिपक रहा है तो इसको बीच बीच में चला लीजिएगा, वरना बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको छोड़ दीजिए पाँच मिनट तक। अब लगभग चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। ढक्कन को मैंने खोला और देखिए कितने बढ़िया तरीके से मसाला भुन चुका है, ऑयल रिलीज हो चुका है। ये देखिए आप देख पा रहे हैं साइड साइड से पूरा ऑयल दिख रहा है, बहुत अच्छे तरीके से मसाला भुन चुका है। अब ढक्कन खोल के भी हम इसको एक से दो मिनट तक और फ्राई कर लेंगे, जिससे कि बहुत ही बढ़िया मसाले में टेस्ट आ जाए। तो इस मसाले को मैंने दो मिनट और भून लिया है खुले ढक्कन से, बहुत अच्छे तरीके से भुन चुका है। और अब इसमें आधा चम्मच कसूरी मेथी, मेथी मिलाएंगे इस तरीके से क्रश करके, जिससे कि बहुत ही अच्छी खुशबू और टेस्ट आएगा इस सब्जी में। साथ ही साथ में आधा चम्मच गरम मसाला भी इसी स्टेज में मैं ऐड कर दे रही हूँ। सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। और अब इस, इस स्टेज में हम इसमें मिलाएंगे गरम पानी। तो गरम पानी ग्रेवी में मिलाएंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है ग्रेवी का। कोशिश कीजिएगा ठंडा पानी ना मिलाएं। तो इसमें मैंने मिला दिया है लगभग डेढ़ कप गरम पानी। तो पानी की क्वांटिटी अभी इस ग्रेवी में थोड़ा सा ज़्यादा रखेंगे, क्योंकि कोफ्ते हम डालेंगे तो वो पानी को एब्जॉर्ब करेंगे, ग्रेवी को एब्जॉर्ब करेंगे, तो ग्रेवी बाद में बहुत गाढ़ी हो जाएगी। और एक चीज़ और डालेंगे इसमें, जो हमने ये बिल्कुल न्यूट्रिशियस पानी बचा के रखा था लौकी का, वो भी इसी स्टेज में डाल देंगे। इसको बिल्कुल मत फेंकिएगा, या तो इसमें थोड़ा सा पानी मिला के आप इसको पी सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा सेहतमंद होता है ये पानी।
और अब इस ग्रेवी को हम ढक्कन लगाकर बढ़िया सा उबाल आने तक पकाएँगे। बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है क्योंकि इसमें सारी चीज़ें वैसी पकी हुई हैं, इसलिए सिर्फ एक उबाल आने तक हम इसको पकने देंगे। तो यहाँ पर हमारी ग्रेवी में उबाल आ चुका है बहुत बढ़िया तरीके से। और इसी स्टेज में आप क्या कीजिए कि इसमें नमक को एडजस्ट कर सकते हैं कि नमक अगर कम ज़्यादा, क्योंकि हमने पहले कम डाला था, तो इस टाइम में आप नमक को टेस्ट करके एडजस्ट कर सकते हैं। और साथ ही साथ में कटी हुई धनिया पत्ती भी इसमें डाल देंगे। और अब इसमें हम डालेंगे कोफ्तों को। तो ये सारे के सारे कोफ्ते हम इसमें डाल देंगे। अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और इसको ढक देंगे और घड़ी देख के सिर्फ एक से डेढ़ मिनट तक इसको उबालेंगे हम। उसके बाद हम इसको बंद कर देंगे और लगभग 10 मिनट तक बंद ढक्कन में ही रहने देंगे, जिससे कि कोफ्ते जो है ग्रेवी को एब्जॉर्ब करके बढ़िया से बड़े-बड़े हो जाएंगे साइज में।
और अब गैस को बंद करके लगभग 15 मिनट बाद मैंने ढक्कन को खोला और ये देखिए कोफ्ते बहुत ही बड़े साइज़ के हो चुके हैं। ग्रेवी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है इन्होंने। मैं आपको तोड़ के भी दिखाऊंगी, बिल्कुल रुई की तरह मुलायम सॉफ्ट बने हैं। तो अगर आज की ये बहुत ही आसान सी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। साथ में अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं मेरी एक अगली और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।